Well, hello, good afternoon. Hope you all are doing good. And uh, सबसे पहले यार थैंक यू सो मच कि आप लोगों ने पिछली वीडियो के कमेंट सेक्शन में बोला कि Rohit को आप भूल गए, आपने Rohit को मेंशन क्यों नहीं किया। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि मेरा एक्चुअली मैं मॉर्निंग में वीडियो बनाने का कोई प्लान नहीं था, मैं ऑफिस से आया था एंड I was like कि चलो ठीक है, एज यूजुअल ट्विटर स्क्रॉल कर लेता हूँ, कुछ जो रेगुलर चीज़ें देखता हूँ वो देख लेता हूँ, अगर कुछ इंटरेस्टिंग मिल जाता है तो अच्छा है, वरना एक टॉपिक मेरे पास ऑलरेडी माइंड में था कि उस बारे में बात करूंगा जाकर के, लेकिन दिन में मतलब इस टाइम पर। But then I accidentally saw it, I was like okay ठीक है हो गया ये। तो उस टाइम पर when I was looking at it, तब जी टी ट्वेंटी वाला जो पेज है ट्विटर वाला, उस पर पूरा अपडेट नहीं हुआ था, उस पर Rohit का अपडेट नहीं था और कहीं पर भी मैंने जहां चेक करा ऐसा कुछ भी अपडेट नहीं था उस टाइम Rohit के बारे में, इस वजह से मैंने उसके बारे में बात नहीं करी और मुझे I was like यार ठीक है, बट बाद में I saw I was like यार I missed it यार, shit man I missed, but then thank you so much कि आप लोगों ने बार बार कमेंट करा एंड I was like कि नहीं यार I need to talk about that as well. और एक बार टोरंटो नेशनल्स और वैंकूवर नाइट्स, ये दो टीम का थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं और बात करते हैं कि कैसे ये लीग जो है ये नेपाल क्रिकेट को हेल्प करने वाली है और कुछ एग्जाम्पल के साथ इस बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले थोड़ा सा you know दो तीन प्लेयर्स के बारे में देख लेते हैं how it is going to help Nepal team. और आगे राशिद खान और सिकंदर रजा का एग्जाम्पल मैं दूंगा कि कैसे things have change for their respective teams, ठीक है। सबसे पहले टोरंटो नेशनल्स, आपको Rohit पौडेल जो हैं वो अपना डेब्यू कर रहे हैं लीग क्रिकेट में। अब से पहले उन्होंने ऐसे बाहर लीग क्रिकेट्स नहीं खेली हैं, तो ये उनका पहला सीजन होने वाला है जी टी ट्वेंटी में। और इनके साथ आप देखो प्लेयर्स कौन कौन से होंगे इनके साथ। तो सबसे अच्छी बात यही है इस जी टी ट्वेंटी की या किसी भी लीग की, खैर ये तो ग्लोबल टी ट्वेंटी है तो उसमें बहुत सारे अदर ऑप्शंस मिल जाते हैं और शायद ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल भी रहेगा। अदर टीम्स में जैसे आईपीएल वगैरह में ये होता है कि आप वहाँ जाते हो तो बहुत सारे अदर प्लेयर्स के साथ मिलते हो, उनके साथ ड्रेसिंग रूम शेयर करते हो, उनके साथ उनकी टेक्निक सीखते हो और फिर अपनी जो खामियां होती हैं उसको इंप्रूव करते हो और आपको अदर कोचेज मिलते हैं। एक वो सेम कोच नहीं हो सकता है, नया कोच आपको कुछ और देखे और वहां से कुछ आपको स्पार्क मिल जाए, ठीक है। सबसे पहले Shaheen Shah Afridi, you will get to play Shaheen Afridi in the nets, which is amazing. मतलब आप सोचो शाहीन अफरीदी आपको बॉलिंग करेगा, आपके स्किल्स कितनी जल्दी ग्रो हो जाएंगी, आपको बहुत सारी चीजें, because Shaheen Afridi जैसा बॉलर फिलहाल नेपाल में नहीं है, that's a fact. तो आपको वो खेलने को नहीं मिल रहा है, but then you are getting an opportunity to play players like Shaheen Afridi. और आप देखो आपके पास रिशाद हुसैन, हालांकि हमारे पास हैं रिशाद हुसैन जैसे बॉलर, उनसे बेहतर बॉलर, लेकिन ठीक है, ठीक है, आपको रिशाद हुसैन मिलेंगे, आपको मोहम्मद नवाज मिलेंगे, अ वेरी एक्सपीरियंस बॉलर। तो आपके पास एक्सपीरियंस अगर वहां पर है तो ऑब्वियसली वो आपको हेल्प करता है। सो उनके पास, उसके बाद आपको वेंड्यूसन मिलेंगे, आरवीडी साउथ अफ्रीका, तो वहां से भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। तो कुछ बड़े नाम जैसे जैसे कॉलिन मुनरो हो गए, तो ये जो आपको रोमारियो शेफर्ड, रोमारियो शेफर्ड के सामने सपोज करो आप बॉलिंग कर रहे हैं and then he keeps on hitting you sixes in the nets and then you be like यार नहीं यार इनको अच्छा ये इनका स्ट्रेंथ है, थोड़ा आगे पीछे रखना है, ऐसे रखना है। तो जो आप बड़े प्लेयर्स को जब आप बॉलिंग करते हो, let's say Rohit ने कहा कि ठीक है जी मैं थोड़ी बॉलिंग प्रैक्टिस करूंगा, एंड रोमारियो सेट किया ठीक है मुझे नेट्स में कुछ बॉलिंग करा दीजिए आप, दोनों गए। अब रोमारियो शेफर्ड ने दो तीन सिक्सेस लगा दिए, Rohit चेंज लेंथ चेंज कर रहे हैं, but then eventually he is getting hit for sixes. Then वहां पर आपको एक्सपीरियंस आता, यूज आता है, वहां पर आप धीरे धीरे उसको चेंज करते हो। तो ऐसे कुछ बड़े प्लेयर इस टीम में हैं जो आपको, ये कुछ बड़े नाम है, वैसे प्लेयर ऑब्वियसली बहुत सारे हैं, बस ये, ये कुछ बड़े नाम हैं जो Rohit के साथ खेलेंगे, जहां पर Rohit को मौका मिलने वाला है। फिर उसके बाद if you look at Vancouver Knights, so I as I said कि I will be, I will be supporting Vancouver Knights, तो उनकी तरफ अगर आप देखेंगे you will see Babar Azam, you will see Mohammad Amir. So यार Dipendra आयरी अगर मोहम्मद आमिर को फेस कर रहे हैं, सो इससे बेहतर क्या होगा। अगर आप नेट्स में you know Mohammad Amir को खेल रहे हो, so obviously it's a big thing. अब आप सोचो रिजवान और बाबर आजम जैसे प्लेयर के साथ अगर आप ड्रेसिंग रूम शेयर कर रहे हो, सो ऑब्वियसली आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। सो आपके पास you know Sandeep हैं, ऑलरेडी एक्सपीरियंस है, बट ठीक है एक और एक्सपीरियंस यहाँ पर उनको मिलेगा, but Sandeep is already experience गए, बहुत ज़्यादा खेल चुके हैं और उसका हमने असर भी देखा था साउथ अफ्रीका वाले मैच में कहो या बांग्लादेश वाले मैच में कहो, हमने उसका असर देखा था। बट यहाँ पर Dipendra Airee will get a lot of you know exposure. Asif Ali आपके साथ खेलेंगे, good hitter of the ball. तो यहाँ पर आप देखोगे तो बहुत सारे प्लेयर्स आपको हैं, और सिर्फ इन लोगों को नहीं, आप देखो ना पॉल वैन मैकरेन, इनको भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो ये जो लीग है ये बहुत तरह से हेल्प करने वाली है। अब हेल्प किस तरह से करने वाली है, मैं आपको, जैसा मैंने कहा था कि सिकंदर रजा और राशिद खान का आपको एग्जाम्पल दूंगा। देखो अफगानिस्तान के राशिद खान ने इसी तरह से लीग्स खेलनी शुरू करी थी। हम सब इस बारे में बात कर रहे हैं कि यार you know Nepal के जो प्लेयर्स हैं वो बाहर जा कर के परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। वो टीयू ग्राउंड में तो कर लेते हैं, बट बाहर जब निकलते हैं नहीं कर पाते हैं। जो अदर प्लेयर्स उनको मिलते हैं वहां परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। अब देखो जिम्बाब्वे बिल्कुल ख़त्म हो गया था, जिम्बाब्वे के बारे में कोई बात नहीं कर रहा था, but then popped up this guy Sikandar Raza. भाई बैटिंग बॉलिंग अच्छी ऑलराउंड परफॉर्मेंस देता है। धीरे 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 you know उस लिस्ट में जहां पर आईसीसी के ऑलराउंडर की लिस्ट है वहां पर उसका नाम आने लगता है, अदर लीग्स में खेलने लगता है, and then eventually he makes his way to IPL. तो ये एक दो दिन में तो हुआ नहीं, it took years, और फिर उसके बाद वहां पर आया, वहां परफॉर्म करा, एंड then उसके बाद जो लोग अदर क्रिकेट्स फॉलो नहीं करते हैं, इंडिया में जो लोग सिर्फ इंडियन क्रिकेट को देखते हैं, ये आईपीएल देखते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली यार अगर आप इंडिया का कैलेंडर देखोगे, इस बारे में कभी और बात करूंगा, तो अभी से next year I think June तक का बुकड है, मतलब पूरा बुकड है। शायद बीच में तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, एक हफ्ते का गैप आपको दिखेगा, वरना पूरा बुकड है। तो इतने बिजी शेड्यूल में इसी वजह से जो इंडियन फैंस होते हैं वो अदर क्रिकेट को फॉलो नहीं कर पाते हैं कि यार अपने यहाँ इतनी क्रिकेट हो रही है। बट आप देखो जब उस बीच में भी Sikandar Raza makes his way to IPL and then everyone sees okay हाँ यार गुड गाय, और फिर जब इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे देख रहा होता तो कहता है यार सिकंदर रजा अच्छा प्लेयर है यार, ये मारता है या अच्छी बॉलिंग करता है। So this is what happens. Rashid Khan ने अलग अलग जगह खेला, अपने आप को प्रूव करा, फिर उस राशिद खान की वजह से कितने सारे leg spinner Zimbabwe sorry Afghanistan में पैदा हो रहे हैं। वो आते हैं, वो देखते हैं राशिद को, वहां से सीखते हैं, फिर वो उस तरह की बॉलिंग करने की कोशिश करते हैं। एंड now we सी के uh, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि राशिद अकेले ही रीज़न है कि uh, मतलब अफगानिस्तान में स्पिन बॉलिंग अच्छी हो रही है, बट मैं कह रहा हूँ वन ऑफ the reason है। हम देख रहे हैं किस तरह से नूर हैं, हम देख रहे हैं किस तरह से मुजीब है, हम देख रहे हैं किस तरह से मोहम्मद नबी है फॉर that reason. तो जब एक प्लेयर को एक्सपोजर मिलता है ना, तो वहां से बहुत सारा हेल्प होता है। हाँ, सारी अदर प्लेयर्स का भी वो भी जिम्मेदार हैं, वो भी रीजन है, वो भी अच्छा कर रहे हैं, बट एक जो फैक्टर है ना वो हम सबको पता है कि इस टाइम पर अगर अफगानिस्तान में सबसे बड़ा नाम कोई है तो वो राशिद खान है, जस्ट बिकॉज ऑफ एक्सपीरियंस जो उनको ऑल टुगेदर मिला है। लेकिन मोहम्मद नबी में कम नहीं है, मतलब I know कि बहुत सारे लोग कहेंगे भाई मोहम्मद नबी उससे पहले से खेल रहे हैं, ज़्यादा एक्सपीरियंस है, yes you are right, but एक सेंसेशन अगर कोई लेकर आया था तो वो राशिद खान थे। लाइकवाइज जैसे मैंने सिकंदर रजा के बारे में बात करी कि जिम्बाब्वे एक दो प्लेयर पता है, नहीं पता है, डूब रहे हैं, उठ रहे हैं, डूब रहे हैं, उठ रहे हैं, लेकिन इस टाइम पर अगर किसी से भी शायद मैं बोलूँ कि जिम्बाब्वे के एक प्लेयर का नाम बताओ तो वो सिकंदर रजा का नाम जरूर बता देगा, बिकॉज जब से आईपीएल में लोगों ने उनको देखा है तब से एवरीवन इज लाइक अच्छा जिम्बाब्वे से आता है प्लेयर। जैसे जॉशुआ लिटिल, जॉशुआ लिटिल को मैं नहीं जानता था बहुत पहले, बट जॉशुआ लिटिल को जब मैंने आईपीएल में देखा लाइक ओ ओके फाइन, तो आप जो कि वो अपनी कंट्री से इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, बट स्टिल जब आप देखते हो तो आप बोलते हो कि अच्छा ठीक है, तो फिर धीरे धीरे बात, तो फिर आप उस मैच को सीरियस लेते हो। देखो जॉशुआ लिटिल आया, इंडिया वर्सेस आयरलैंड सीरीज हुई, ठीक है, सिकंदर रजा हमने आईपीएल में देखा, इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे सीरीज होने वाली है, इंडिया अफगानिस्तान सीरीज इसके वर्ल्ड कप से पहले ही, आईपीएल से पहले ही हुई थी, तो एक एक प्लेयर से फर्क पड़ता है। तो ये जो टीम्स हैं, अब आप सोचो यहाँ जाकर के परफॉर्मेंस अगर आती है Dipendra सिंह ऐरी की, यहाँ जाकर के परफॉर्मेंस Sandeep की अच्छी आती है, यहाँ जाकर के Rohit की अच्छी परफॉर्मेंस आती है, फिर जो इससे बेहतर लीग हैं उनमें ये जाएंगे, वहां परफॉर्म करेंगे, देन इवेंचुअली दे आईपीएल में जाएंगे, वहां परफॉर्म करेंगे। तो जब आप बड़ी लीग से पीएसएल में परफॉर्म करते हो, आप बड़ी लीग्स में परफॉर्म करते हो तो फिर आप पर नजर आती है, और जब एक ही टीम के दो तीन प्लेयर परफॉर्म कर रहे हैं ना, तो फिर बहुत ज्यादा हेल्प होती है आपको बाहर का एक्सपोजर मिलने के लिए। सो आई रियली होप कि ये जो लीग है ये बहुत ज़बरदस्त हो। I know कि बहुत सारे क्वेश्चंस इसके आसपास चल रहे हैं, बट I hope कि ये लीग बहुत अच्छी हो, और जिस तरह से अगस्त 11 तक ये चलने वाली है, जुलाई 25 से, ये ड्यूरेशन में कुछ यू नो कुछ ज़बरदस्त निकल कर आए, कुछ अच्छा निकल कर आए, और वहाँ से अदर लीग्स जो हैं वो अट्रैक्ट हो इन प्लेयर्स से और वो इनको पिक करें। देखो अमाउंट क्या जा रहा है अभी वो फर्क नहीं पड़ता है कि भाई कितने में पिक करा। I know कि सुनने में अच्छा लगता है कि भाई यू नो इतने पैसे दिए, तीस हज़ार डॉलर दिए, इतने दिए, अठारह हज़ार दिए, बट अभी स्टार्टिंग फेज पर नहीं। स्टार्टिंग फेज पर आपको ठीक है, आपकी वैल्यू के हिसाब से आपको पैसे मिले। अब जब परफॉर्म करोगे ना, अगली लीग जब पिक करेगी वहां मैटर करता है। सो लेट्स जस्ट होप कि ये लीग अच्छी रहे एंड ये नेपाल क्रिकेट को इवेंचुअली नेपाल क्रिकेट की ग्रोथ में हेल्प करे, because that is what is the main focus. एक बार नेपाल क्रिकेट ग्रो हो गया तो फिर उसके बाद जब आप टेस्ट नेशन से खेलोगे तो ऑटोमेटिक वो एक्सपीरियंस होता जाएगा, ग्रो होते जाओगे। बट ये स्टेयर्स हैं, यहाँ से सीढ़ी है, ये स्टेपिंग स्टोन्स हैं, यहाँ से आप धीरे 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 आगे बढ़ोगे। So I am I am looking very positive to towards this team, towards Vancouver Knights, and I hope that ये दोनों प्लेयर अच्छा करें। आई होप Rohit भी अच्छा करें, but let's see who will you be favouring in this G T twenty. Do let me know in the comment section, and till then you guys take care, bye bye.